रुपौली विधानसभा में जो उपचुनाव हो रहे हैं उसमें क्या कुछ हो?
आज Tejashwi यादव जाएंगे। देखिए, बहुत दिन से सवाल भी उठ रहा था कि क्या सचमुच Tejashwi यादव साथ में हैं कि नहीं बीमा भारती के, गए नहीं थे आप।
क्योंकि गए नहीं थे अभी।
अब देखिए मानसी, Tejashwi यादव से पहले ही नीतीश कुमार जा चुके हैं।
अच्छा, नीतीश कुमार रुपौली पहुंच
परसों गए थे नीतीश कुमार, और नीतीश कुमार जाते ही सबसे पहली बात जो उन्होंने कही थी मानसी कि हम कभी हिंदू मुस्लिम किए हैं। अब सबसे बड़ा शक यहाँ है मानसी कि कहीं ऐसा नहीं हो कि लड़ाई हो दोनों दलों के बीच में, जदयू और राजद, और बीच में बाजी मार जाए, जिस तरह पूर्णिया में बाजी मार गए निर्दलीय pappu yadav, वैसे ही कहीं shankar singh निर्दलीय बाजी नहीं मार जाए। चिराग पासवान भी कल कार्यकर्ताओं से मिले हैं Rupauli में।
अच्छा, Rupauli में।
shankar singh शुरू हम शुरू से ही कह रहे थे कि pappu yadav हमारे साथ हैं। pappu yadav का बीमा भारती के साथ मिलने वाला फोटो आया, आप जानती हैं,
हाँ बिल्कुल, मिल मुलाकात हुई थी दोनों।
मुलाकात हुई थी। इसमें सबसे ज़्यादा जो निर्णायक वोट है वो मुस्लिम समाज का है। मुस्लिम समाज अगर Tejashwi यादव का वोट दे दिया, क्योंकि देखिए कोर वोटर माना जाता है मुस्लिम समाज को आरजेडी का।
Rupauli में होने वाले विधानसभा उपचुनाव के प्रचार प्रसार का आज आखिरी दिन है। ऐसे में Tejashwi यादव भी वहां पहुंच चुके हैं और मुकेश Sahani पहले से ही वहां मौजूद है। बता दें कि रुपौली विधानसभा में उपचुनाव को उपचुनाव में 10 जुलाई को मतदान होना है। ऐसे में बीमा भारती को राजद ने अपना वहां से उम्मीदवार बनाया है और वहां से निर्दलीय चुनाव जीतने वाले pappu yadav किसका साथ देंगे, अभी तक ये बातें निकलकर सामने नहीं आई हैं। लेकिन फिलहाल आपको ये बता दें कि Tejashwi यादव वहां पहुंच चुके हैं और मुकेश Sahani पहले से वहां मौजूद हैं। आशीष, क्या लगता है कि रुपौली विधानसभा में जो उपचुनाव हो रहे हैं उसमें क्या कुछ हो?
नहीं देखिए मानसी, आज Tejashwi यादव जाएंगे। देखिए बहुत दिन से सवाल भी उठ रहा था कि क्या सचमुच Tejashwi यादव साथ में हैं कि नहीं बीमा भारती के, गए नहीं थे।
क्योंकि गए नहीं थे अभी।
आप जानती हैं कि तीन को तो वो लौटे ही हैं, विदेश गए हुए थे अपना इलाज करवाने के लिए लोकसभा चुनाव के दौरान जो उनको कमर में चोट लगी थी। तो उसके बाद जब से वो आए हैं मानसी, तब से रुपौली पर महासंग्राम चल रहा है, बयानबाजियां तेज थी और ऐसे में आज आखिरी दिन है प्रचार प्रसार का, और आज Tejashwi यादव वहां जा रहे हैं जनसभा करने। अब देखिए मानसी, Tejashwi यादव से पहले ही नीतीश कुमार जा चुके हैं।
अच्छा, नीतीश कुमार रुपौली पहुंच
परसों गए थे नीतीश कुमार, और नीतीश कुमार जाते ही सबसे पहली बात जो उन्होंने कही थी मानसी कि हम कभी हिंदू मुस्लिम किए हैं। ऐसा बात उन्होंने क्यों कहा? क्योंकि वहां पर 40 से 45 हजार जो मत है मानसी, वो तो मुस्लिम समाज का है।
यानी मुस्लिम समाज के लोग वहां पर ज्यादा हैं क्या?
हाँ, मुस्लिम समाज का एक जो निर्णायक मानसी जी वोट है वो है वहां पे। अब ऐसी स्थिति में 40 से 45 हजार मुस्लिम वोट बैंक चाहिए ना अपनी ओर, और उसको लेकर के अशफाक करीम को भी लगा दिया गया है वहां पहले से, और जो अध्यक्ष हैं वहां पर वो भी लगातार कामकाज कर रहे हैं। आप ये भी जानती हैं मानसी कि लेसी सिंह जो कि मंत्री भी हैं, वो वहां पर राजपूतों का वोट बैंक तमाम जो shankar singh को जा सकता था उसको अपनी ओर बिटोरने के लिए वहां पर पहले से ही झंडा गाड़ी हुई है, पहले से ही, और लगातार द्वार द्वार पर घूम घूम करके दरवाजा दरवाजा जा करके कालधर मंडल के लिए प्रचार प्रसार कर रही हैं।
तो इसका मतलब ये है मानसी कि चुनाव तो वहाँ पे पहले ही दिलचस्प है और बहुत कड़ा मुकाबला है।
त्रिकोणीय बना हुआ है, जैसे कि लोकसभा चुनाव में हुआ।
हाँ बिल्कुल वैसे ही। अब सबसे बड़ा शक यहाँ है मानसी कि कहीं ऐसा नहीं हो कि लड़ाई हो दोनों दलों के बीच में, जदयू और राजद और बीच में बाजी मार जाए, जिस तरह पूर्णिया में बाजी मार गए निर्दलीय pappu yadav, वैसे ही कहीं shankar singh निर्दलीय बाजी नहीं मार जाए। अब इसको लेकर के देखिए पूरा जो है खेल चल रहा है। अब देखिए कि एक shankar singh को रोकने के लिए कितने काम किए गए हैं वहाँ पर। shankar singh के नाम का एक और प्रत्याशी खड़ा किया गया है, यानी कि लोग वहाँ पर क्या हो जाएंगे, कंफ्यूज हो जाएंगे वोट देते समय।
को वोट दे,
हाँ कि देखिए हर किसी को तो सिंबल याद नहीं ना रहता है, लेकिन नाम तो नाम तो याद रहता ही है।
नाम नाम के हिसाब से लोग वोट करते हैं।
अब बताइए अगर shankar singh दो है तो कोई जा रहा है वोट देने के लिए तो कहीं दूसरे shankar singh को ही वो shankar singh समझ के वोट दबा दें, तो इससे तो shankar singh को नुकसान हो जाएगा। अब ये देखिए, ये पहला चाल। दूसरा चाल, shankar singh राजपूत समाज से आते हैं, लेसी सिंह भी राजपूत समाज से आती हैं, तो इसमें राजपूत का वोट बैंक कौन अपनी ओर लेगा, ये भी देखने वाली बात इस चुनाव में सबसे ज़्यादा है। अब इसके बाद देखिए मानसी, चिराग पासवान भी कल कार्यकर्ताओं से मिले हैं रुपौली में।
अच्छा, रुपौली में।
कल आपको जो बता रही थी दर्शकों को, आपने खबर भी किया था कि नीतीश कुमार से मिलने पहुंचे थे चिराग पासवान। आपको क्या लगता है मानसी कि चिराग पासवान बस औपचारिक मुलाकात करने गए थे? क्या लगता है आपको? रुपौली में जो shankar singh खड़े हुए निर्दलीय प्रत्याशी, वो पहले चिराग पासवान के ही तो पार्टी में थे।
अच्छा, यानी जो shankar singh प्रत्याशी जो खड़े हुए हैं रुपौली विधानसभा से, वो पहले चिराग पासवान की पार्टी में थे, तो क्या उन्होंने चिराग पासवान की पार्टी को इस्तीफा दे दिया है?
हाँ, उन्होंने बिल्कुल बिल्कुल मानसी, जब कालधर प्रसाद मंडल को वहां से उम्मीदवार बनाया गया तो उसके बाद से shankar singh नाराज हो गए। और देखिए एनडीए में चिराग पासवान है तो गठबंधन धर्म का भी पालन करना है, तो दो प्रत्याशी तो खड़े नहीं हो सकते थे, तो shankar singh दिमाग लगाए, इस्तीफा दे दिए और खड़े हो गए निर्दलीय। अब देखिए मानसी, shankar singh शुरू हम शुरू से ही कह रहे थे कि pappu yadav हमारे साथ हैं। pappu yadav का बीमा भारती के साथ मिलने वाला फोटो आया, आप जानती हैं,
हाँ बिल्कुल, मिल मुलाकात हुई थी दोनों।
मुलाकात हुई थी। अब तब से बात ये बनने लगी कि बीमा भारती के साथ हैं pappu yadav, लेकिन pappu yadav अभी तक स्पष्ट कहाँ कर रहे हैं? अब बताइए ना, चुनाव में कितना दिन रह गया है? बिल्कुल कम दिन रह गया, दो दिन है, कल का समय है मानसी, उसके बाद तो परसों चुनाव ही है। अब ऐसी स्थिति में आप ही बताइए कि pappu yadav क्लियर नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब कुछ तो गड़बड़ है ना।
बिल्कुल, कुछ तो गड़बड़ है, लेकिन ऐसे में क्या लगता है कि pappu yadav किसका साथ?
अब देखिए मानसी, pappu yadav किसका साथ देंगे? जो बहुत ज़्यादा बात चल रही है वो तो बीमा भारती का ही साथ देने का बात चल रहा है।
क्यों, बीमा भारती से लोकसभा चुनाव में तो उनकी एंटी रही है।
हाँ नहीं, देखिए एंटी रही है, लेकिन यही तो राजनीति है मानसी। जो बैर थे वो अपने हो जाते हैं, जो अपने थे वो पराये हो जाते हैं। आप जानती ही हैं, तो राजनीति है। अब देखिए हुआ क्या है, जब आप लोकसभा के चुनाव को देखिएगा पूर्णिया के, तो संतोष कुशवाहा के बाद में सबसे ज़्यादा वोट अगर किसी को रुपौली और उसके आसपास के क्षेत्र से मिला है तो वो pappu yadav ही हैं। संतानवे हजार वोट मिला था मानसिक केवल रुपौली और आसपास के क्षेत्रों से लोकसभा चुनाव में। और उसी रुपौली से जहां से ये विधायक रही हैं, विधायक रही थी पहले बीमा भारती, वहां से उनको मात्र दस हजार वोट मिला था, सिर्फ दस हजार।
सिर्फ दस हजार।
अब सोचिए कि रुपौली में pappu yadav का पकड़ क्या होगा, इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है, वोट बैंक बता रहा है मानसी। तो ऐसी स्थिति में जो लड़ाई है वो बीमा भारती के लिए आसान बिल्कुल भी नहीं है। और देखिए बीमा भारती भी मंडल समाज से आती हैं, ठीक है। अब देखिए उनके पति हैं अवधेश मंडल, वो बाहुबली छवि के हैं और मंडल समाज का भी 40 से पैंतालीस हजार वोट बैंक है जितना मुस्लिम समाज का है। और ये सारा वोट पहले बीमा भारती को ही मिलता था, लेकिन अब की बार जदयू ने एक ऐसा जो है सोशल इंजीनियरिंग किया कि कालधर मंडल को टिकट दिया। अब देखिए कालधर मंडल जो हैं वो भी तो मंडल समाज के ही हैं, क्या पता अब की बार मंडल समाज का वोट बढ़ जाए। तो ऐसी स्थिति में जो जीत की संभावना है वो जदयू के तरफ से भी ज़्यादा हो सकती है। लेकिन मानसी, इसमें सबसे ज़्यादा जो निर्णायक वोट है वो मुस्लिम समाज का है। मुस्लिम समाज अगर Tejashwi यादव का वोट दे दिया, क्योंकि देखिए कोर वोटर माना जाता है मुस्लिम समाज को आरजेडी का, लेकिन अगर वो नीतीश की बात में आ गए, अशफाक करीम की बात में आ गए, तो फिर वहाँ पर मामला मानसी बिगड़ जाएगा। और एक और चीज़ देखिए कि वहाँ से बीमा भारती के जीतने की संभावनाएं अब भी काफ़ी हैं, एक तरीके से कहा जाए तो। देखिए shankar singh एनडीए की ही तो उम्मीदवार थे ना पहले, अब निर्दलीय हो गए तो वोट एनडीए का ही ना काटेंगे, राजपूत समाज का वोट काटेंगे, कुछ चिराग पासवान का वोट काटेंगे, अति पिछड़ा पिछड़ा समाज का वोट काटेंगे ना जी। तो फिर इसमें नुकसान किसका हो जाएगा? नुकसान तो एनडीए का ही होगा, जदयू का होगा, है ना। तो इस वजह से shankar singh को कंट्रोल करने के लिए मानसी पूरा बल लगा दिया गया है। चिराग पासवान अपने कार्यकर्ताओं से मिलकर के कह रहे हैं कि नहीं भाई तुम कालधर मंडल का सपोर्ट करो। इधर देखिए नीतीश कुमार तमाम लोगों को लगा दिए हैं कि तुम लोग कालधर मंडल को जिताओ। लेसी सिंह वहाँ कैंप कर रही हैं। अब एक और चीज़ यहाँ पर देखना होगा मानसी कि मुकेश सहनी के भी अस्तित्व का बात है यहाँ। क्यों? क्योंकि देखिए लोकसभा चुनाव में मुकेश सहनी तीन सीट पर लड़ रहे थे ना, वीआईपी पार्टी, कितना पर जीते? एक पर भी नहीं जीते, जीत ही नहीं हुई मुकेश सहनी की।
जीत ही नहीं हुई है।
इतना खर्चा कि इतना पूरा प्रचार प्रसार हुआ उनका, जीत तो नहीं हुई। अब मुकेश सहनी का भी जो है इज्जत यहाँ पर लगा हुआ है कि वो चिराग पासवान के खेमे में कितना वोट जाने से काट करके आरजेडी को दिला पाते हैं, क्योंकि वहां पर अति पिछड़ा समाज बहुल है मानसी, और उसको लेकर के मुकेश सहनी और चिराग पासवान, ये जो दो छोटे-छोटे फैक्टर हैं, ये बहुत अहम माने जा रहे हैं। pappu yadav तो बड़ा फैक्टर है मानसी, लेकिन छोटा फैक्टर भी तो मिलकर के एक बड़ी दीवार खड़ा कर सकता है ना। और इसी को लेकर के चिराग पासवान भी कल नीतीश कुमार से मिले, वो भी अहम मुलाकात थी। और इस तरीके से मुकेश सहनी का Tejashwi यादव के जाने से पहले कैंप करना भी सीधा-सीधा दिखा रहा है कि कैसे वहां पर समीकरण जो है वो बट रहा है। और देखिए हर किसी के वोट में यहाँ सेंध लग रहा है, हर किसी के वोट में। राजपूत समाज में दो सेंध है, लेसी सिंह, shankar singh. मंडल समाज में दो सेंध है, बीमा भारती और कालधर मंडल। फिर उसके बाद मुस्लिम समाज में अ, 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 लालू यादव के कोर वोटर, और उधर देखिए नीतीश कुमार ने अपना गोटी सेट किया हुआ है अशफाक करीम को भेज के।
तो यानी मामला जो चल रहा है और जो वहाँ पर जो चुनाव हो रहे हैं उसमें त्रिकोणीय हो जाएगा और कोई भी जीत सकता है, किसी को कहा नहीं जा सकता है कि इनकी जीत होगी या फिर इनकी जीत होगी, और निर्दलीय भी जीत सकता है, जिस तरीके से pappu yadav लोकसभा चुनाव में निर्दलीय जीत कर लोगों को दिखा दिए।
त्रिकोणीय हो जाएगा। हाँ बिल्कुल। देखिए मानसी, अ, pappu yadav अगर Tejashwi यादव, क्योंकि देखिए अभी तक Tejashwi यादव ने फ़ोन नहीं किया pappu yadav को। pappu yadav शुरू से ही कहते आए हैं मानसी कि अगर हमको फ़ोन आएगा तो हम ज़रूर साथ देंगे। देखिए Tejashwi यादव भी तो अपना इज्जत बचा रहे हैं ना मानसी, वो pappu yadav को क्यों फ़ोन करेंगे? वो किसी से फ़ोन करवा रहे हैं, किसी से फ़ोन करवा रहे हैं। आप जानती हैं किससे करवा रहे हैं? वो करवा रहे हैं, अ, कांग्रेस के अध्यक्ष से, समझी? कांग्रेस से अध्यक्ष से फ़ोन करवा रहे हैं, क्योंकि आप जानती हैं लालू प्रसाद यादव का और कांग्रेस अध्यक्ष का बहुत अच्छे से बनता है, और इसी चक्कर में वो फ़ोन करवा रहे हैं। अब pappu yadav फ़ोन उठा चुके हैं, बात किए भी हैं, लेकिन समर्थन देंगे या नहीं देंगे ये भी तो ना, इज्जत की भी तो बात है ना यहाँ कि भाई अगर तुमको वोट चाहिए तो तुम फ़ोन करो। मान के चलिए आपको वोट चाहिएगा तो आप फ़ोन करिएगा ना, आप नहीं करिएगा तो इसके मायने क्या है कि आप अपना इज्जत भी बचा रही हैं, आप मेरे से काम भी निकलवा रही हैं। pappu yadav इस बात को समझ रहे हैं, तो अगर pappu yadav shankar singh का समर्थन कर दिए तो समझिए कि सेवा समाप्त है। बिल्कुल
बिल्कुल, तो देखिए जो चुनाव के परिणाम निकलकर सामने आएंगे वो काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प रहने वाला है।
बिल्कुल दिलचस्प रहेगा। और मानसी ये जो चुनाव का नतीजा होगा ना, नतीजा कुछ भी आए, लेकिन आप देखिएगा कि जब वोट शेयर को देखा जाएगा, विश्लेषण किया जाएगा, तो सबके वोट में हर जगह सेंधमारी आपको जरूर दिखेगा। ऐसी इंजीनियरिंग है वहां पर।
तो ऐसे में Rupauli में विधानसभा का उपचुनाव हो रहा है, लेकिन जो वहां पर चुनाव के जो मामले हैं वो काफ़ी ज़्यादा त्रिकोणीय बने हुए हैं। कोई भी जीत सकता है, क्योंकि लोकसभा चुनाव के दौरान pappu yadav ने निर्दलीय चुनाव जीत कर वहां से दिखा दिया कि उनके वोट बैंक वहां पर बहुत ज़्यादा हैं। तो अभी जो रुपौली विधानसभा उपचुनाव हो रहा है इसमें बीमा भारती को प्रत्याशी बनाया गया है, जदयू ने भी अपना प्रत्याशी उतारा है और निर्दलीय भी एक प्रत्याशी जो है वो उतर चुके हैं मैदान में। लेकिन मैदान से जीत किसको मिलती है ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। ये तो जब चुनाव के नतीजे सामने आएंगे तो भी पता चलेगा। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें NBC 24।